हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Bindass Guruji में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप भी लंबे समय तक जीना चाहते हो तो हमेशा के लिए छोड़ दें यह पांच चीज़ें। कौन सी है वे चीज़ें, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और हमारे इस YouTube channel Bindass Guruji को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर भी क्लिक करना है ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। लंबा जीवन जीने के लिए यह बात ज़रूरी है कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अगर आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखेंगे तो आप बीमार पड़ सकते हैं। आज के दौर में फिट रहना बेहद ज़रूरी है। लंबा जीवन जीने के लिए आपको इन चीज़ों को छोड़ देना चाहिए। नंबर एक, पालम ऑयल। बाज़ार में लोग किसी भी चीज़ को छानने के लिए पालम ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। पालम ऑयल से बनी चीज़ों का किसी भी मनुष्य को सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि यह कैंसर का सबसे बड़ा कारण होता है। नंबर दो, चीनी। हम चीनी को बिल्कुल बंद करने की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि अगर आप चीनी का ज़्यादा मात्रा में सेवन करेंगे तो आप डायबिटीज़ से ग्रसित हो सकते हैं, यानी कि शुगर से ग्रसित हो सकते हैं। यह रोग शुरुआती लक्षणों में ज़्यादा खतरनाक नहीं होता, लेकिन अंतिम चरणों में यह बहुत ही ज़्यादा घातक हो जाता है। इसीलिए आपको चीनी की मात्रा पर नियंत्रण रखना चाहिए। नंबर तीन, फास्ट फूड। आज के दौर में कई लोग फास्ट फूड जैसी चीज़ों का सेवन करते हैं। फास्ट फूड का सेवन आपको नहीं करना चाहिए क्योंकि फास्ट फूड के सेवन से कई बीमारियां फैलती है, जिससे आपका शरीर अस्वस्थ हो जाता है। नंबर चार, नमक। हम नमक को बिल्कुल बंद करने की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि अगर आप ज़्यादा मात्रा में नमक का सेवन करेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर लेवल बढ़ जाता है और कम मात्रा में नमक का सेवन करने से ब्लड प्रेशर लेवल घट जाता है। यह समस्याएं 40 की उम्र के बाद शुरू होती है, इसीलिए आपको नमक का सेवन करते समय उसकी सही मात्रा का ध्यान रखना चाहिए और रोज़ाना पाँच ग्राम से ज़्यादा नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। और दोस्तों, नंबर पाँच है मसालेदार भोजन। कभी-कभी मसालेदार भोजन का सेवन करना सही है, लेकिन अगर आप रोज़ाना मसालेदार भोजन का सेवन करते हैं तो आपको सावधान हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि इससे आपके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है और आपका शरीर बीमारियों की चपेट में आने लगता है। इसीलिए आप इस बात का खास ख्याल रखें। दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Bindass Guruji को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको नए-नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें।